Good evening friends and my dear students, welcome to our channel. मैं rajendra mandloi आपका हमारे चैनल पर फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि हमारे चैनल के माध्यम से हम क्लास टेंथ और ट्वेल्थ की टेक्स्ट बुक को कवर कर रहे हैं। तो आपने यदि हमारे पिछले वीडियोस नहीं देखे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर आप पिछले वीडियोस देख सकते हैं जिनकी हमने प्लेलिस्ट बना दी है। class 12th की यदि हम बात करें तो class 12th में अभी तक हमने 11 चैप्टर कंप्लीट कर दिए हैं और साथ में इनके क्वेश्चन आंसर भी अभी हम कवर करा रहे हैं। पिछले वीडियो में हमने class 12th का chapter number first teach me to listen Lord के क्वेश्चन आंसर हल किए थे। अब हम आज के वीडियो में lesson number 2 a friend who came from the sky Mini वाला जो लेसन है, यदि आपने नहीं पढ़ा है तो उसको पढ़ लेना। लेसन नंबर 2 उसके क्वेश्चन आंसर हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो हमारे इस चैनल को आप शेयर कीजिएगा, आज के वीडियो को शेयर कीजिएगा ताकि आपके फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, आपके क्लासमेट्स भी इसका फ़ायदा ले सकें। और आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। चलिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट की बात करें। What was Mini doing in the balcony. जब हमने लेसन पढ़ा था तो उस समय हमने पढ़ा था कि मिनी एक स्पेस्टिक चाइल्ड रहती है, एक हैंडीकैप्ड चाइल्ड रहती है, लड़की रहती है जो उसकी बालकनी में बैठी हुई रहती है व्हील चेयर पे। तो वो क्या कर रही थी? क्वेश्चन ये है कि what was Mini doing in the balcony, balcony में मिनी क्या कर रही थी। जब भी हम किसी क्वेश्चन आंसर को पढ़ें, उसको याद करें, तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यही है कि सबसे पहले आपको क्वेश्चन समझ में आना चाहिए कि क्वेश्चन क्या कह रहा है। यदि क्वेश्चन आपको समझ में आ जाता है और स्टोरी यदि आपने अच्छे से पढ़ी है तो मोर देन 50% आपको वहीं क्वेश्चन आंसर याद हो जाएंगे जब आपको, जब आप आपकी नोटबुक में उसको नोट करेंगे। इस बात की गारंटी मैं देता हूँ, यदि आपको स्टोरी अच्छे से समझ में आ गई है और क्वेश्चन यदि आपको समझ में आ गया है तो याद करने में बहुत आसानी होगी। तो हमने देखा था कि मिनी जो है वो बालकनी में बैठकर आउटसाइड, मतलब पार्क था उसके बालकनी के सामने, तो वहाँ पर जो बच्चे खेल रहे थे उन बच्चों को खेलता हुआ वो देखती थी। तो देखिए आंसर क्या होगा, she was watching the children playing in the park outside. ठीक है, खेलते हुए बच्चों को देख रही थी बालकनी में बैठकर। क्वेश्चन नंबर 2 की बात करें, why was her mother worried as Mini sat in the balcony. Mini जब बालकनी में बैठी हुई थी तो उसकी माताजी वरीड क्यों थी, चिंतित क्यों थी? वह चिंतित इसलिए थी क्योंकि मिनी जब वहाँ पर बैठी हुई थी तो पानी आने का समय था, मतलब बारिश होने वाली थी, और उसकी माताजी को यह डर था कि पानी अगर आ जाएगा तो ये गीली हो जाएगी, और उसकी माताजी यह नहीं चाहती थी, इसलिए वह चिंतित थी। देखिए आंसर क्या है, her mother was worried because it was too windy and there was a possibility of getting wet which she didn't want. Windy एक वर्ड आया है, विंडी का अर्थ होता है बहुत ज़्यादा वहाँ हवा चल रही थी, विंड मतलब हवा, विंडी मतलब हवा से भरा हुआ। तो वो कह रहे हैं कि उसकी माताजी चिंतित थी क्योंकि उस समय काफ़ी हवा चल रही थी, वायुयुक्त मतलब तेज़ हवा, आंधी तूफान चलने वाला मौसम था और पानी आने की संभावना थी और पानी आने से मिनी जो है वो गीली हो जाती और उसकी माताजी यह नहीं चाहती थी। क्वेश्चन नंबर थर्ड की ओर चलें। What disability did she have Mini? Mini को किस प्रकार की डिसेबिलिटी थी? तो हमें पता है कि मिनी एक स्पेस्टिक चाइल्ड थी और उसके हाथ पैर जो हैं वो जन्म से एक नॉर्मल बच्चे की तरह कार्य नहीं करते थे। तो पढ़ते हैं, देखिए, she was a spastic and had no control over her hands and legs since birth. जन्म से उसके हाथों और पैरों पर उसका कंट्रोल नहीं था, वह एक स्पेस्टिक चाइल्ड थी। स्पेस्टिक चाइल्ड का अर्थ यह है, हमने जब लेसन पढ़ा था उस समय भी हमने आपको अच्छे से समझाने का प्रयास किया था, उम्मीद करता हूँ कि आपको उस समय भी समझ में आया होगा। स्पेस्टिक चाइल्ड का अर्थ यह है कि एक ऐसा बच्चा जो जन्म से जिसके स्वयं के हाथ पैरों पर उसका कंट्रोल ना हो, that means spastic child. Question number third, माफ़ कीजिएगा फोर्थ की बात करें, being spastic what could Mini do and what could she not. Spastic हो, होते हुए मिनी क्या कर सकती थी और क्या नहीं कर सकती थी। देखिए, जैसे मतलब वो खाना खा सकती थी अपने हाथों से, चल फिर सकती थी या क्या नहीं कर सकती थी, ये हम देख रहे हैं। <clears throat> Being spastic Mini could not walk, spastic होने के कारण वह चल नहीं सकती थी। Nor button of her shirt, और ना ही अपनी शर्ट की बटन लगा सकती थी या बटन खोल सकती थी अपने हाथों से, उंगलियों से। बट she could crawl, परंतु वह क्रॉलिंग कर सकती थी। क्रॉलिंग का अर्थ होता है कोहनियों के बल चलना। एंड ब्रश हर टीथ, और अपने हाथों से अपने दांतों को ब्रश कर सकती थी। And use a spoon to eat, और चम्मच को पकड़ सकती थी ताकि वह उससे खा सके। स्पून का अर्थ होता है चम्मच। She could also use her wheel chair, और अपनी व्हील चेयर को वह यूज़ करती, कर सकती थी, इस्तेमाल कर सकती थी। वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर व्हील चेयर से जा सकती थी। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें, why did the neighbourhood children not become friendly with her. Her मतलब है यहाँ पर मिनी। मिनी के साथ उसके पड़ोस के जो बच्चे थे वह मित्रता रूपी व्यवहार क्यों नहीं कर, कर रहे थे या उन्होंने मित्रता रूपी व्यवहार क्यों नहीं किया। देखते हैं। लेसन हमने पढ़ा था तो उस समय भी हमने पढ़ा था कि मिनी और मिनी के जो घर वाले हैं वो अभी छः महीने पहले ही यहाँ पर आए हुए हैं। तो जो पड़ोस के जो बच्चे थे वह खेलने में और अपने स्कूल के काम में बिजी रहते थे और मिनी चूँकि एक स्पेस्टिक चाइल्ड थी तो उनके साथ वह खेल नहीं पाती थी, इसलिए उससे वो फ्रेंडली व्यवहार उनका नहीं था। देखते हैं क्या होता है। The neighbourhood children did not become friendly with her. पड़ोस के बच्चे उसके साथ उसके फ्रेंड्स नहीं बने थे।
Because they were busy with their own games and school क्योंकि वह, वे उनके स्कूल में और खेल खेलने में व्यस्त रहते थे। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें What was the ball that fell in her lap अब जब हमने लेसन पढ़ा था तो उस समय हमने देखा था कि बच्चे पार्क में बाहर खेल रहे हैं, मिनी अपनी बालकनी में बैठी हुई है, आंधी तूफान मतलब हवा तेज चल रही है, नीम की पत्तियाँ ऊपर से गिर रही हैं बच्चों के सिर पर। तो उस समय हमने ये देखा कि अचानक से एक बॉल मिनी की गोद में आके गिरती है। तो वो वास्तव में वो बॉल थी या कुछ और था? तो क्या था वो? It was a duck a shoveler वास्तव में वह क्या था? एक बतख था, एक डक था, वाइल्ड डक था, जिसको शोवलर भी कहते हैं। ठीक है? क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें What had happened to the bird उस पक्षी को क्या हुआ था? पक्षी क्या है कि तेज हवा में फंस गया था, उसके जो साथी थे फ्लॉक से वो बिछड़ गया था, तो उसके पंख जो है जख्मी हो गए थे ना। तो देखते हैं In an effort to rejoin her mates उसके साथियों से मिलने के प्रयास में उसने जो एफर्ट किए her head her had hurt his wing और उसकी वजह से उसके जो विंग थे, उसके पंख थे, वो चोटिल हो गए थे। क्वेश्चन नंबर एट की बात करें How did the birds react when Mini's mother tried to pick it up mini की माताजी जब उस बतख को उठाने का प्रयास करती है तो उस बतख ने किस प्रकार की प्रतिक्रिया दी थी? लेसन को पढ़ते समय आपको ध्यान आ रहा होगा कि जैसे ही मिनी की माताजी उस बतख को उठाने का प्रयास करती है तो वह उसके नाखून उसको चुभा देती है, निप्ड कर देती है। देखते हैं When Mini's mother tried to pick it up जब मिनी की माताजी उसको ऊपर उठाने का प्रयास करती है it nipped हर तो वह उसे नाखून चुभा देती है। क्वेश्चन नंबर नाइन की बात करें Why do you think the bird refuse to eat anything फिर जब उसको घर में ले जाया जाता है और उसको कुछ खिलाने का प्रयास किया जाता है तो वो कुछ नहीं खाती है रिफ्यूज्ड कर देती है। तो आप क्या सोचते हैं इस बारे में कि वो क्यों खाने से मना कर देती है? देखते हैं। बीइंग ए वाइल्ड डक एक जंगली बतख होने, होते हुए he was not used to human nearness अब वो जंगली बतख थी तो वह किसी मानव का अपने पास आना पसंद नहीं करती थी। ठीक है? जैसे एक पेट एनिमल होता है। पेट एनिमल मतलब जो जिसको हम पालते हैं घर पे। जैसे आपने देखा होगा कि किसी की पालतू बिल्ली अगर है तो वो वो बिल्ली जो है वो घर में सभी के पास में आ जाएगी। आपका पालतू कुत्ता है तो वो भी सभी के साथ में आ जाएगा। लेकिन एक वाइल्ड डॉग और वाइल्ड कैट अगर होगी तो वो आपको देखकर भागेगी। आपने देखा हो एक छोटा सा उदाहरण दूँगा कि जैसे आजकल आप देख रहे होंगे ग्रामीण क्षेत्र में भी हिरण, डियर, हिरण को हम देख सकते हैं। और आजकल तो वो काफ़ी नज़दीक भी आ गए हैं क्योंकि वो हमसे फेमिलियर हो रहे हैं धीरे धीरे। लेकिन पहले, कुछ दिनों पहले आपने देखा होगा कि कम से कम 100 मीटर 200 मीटर की दूरी पर भी यदि कोई किसी हिरण को हम यदि देखते थे तो वो हमसे दूर भागता था, है ना। हम उसके नज़दीक नहीं जा सकते क्योंकि वो हमसे फेमिलियर नहीं है, वाइल्ड है वो, वाइल्ड एनिमल इनको बोलते हैं, ठीक है। तो कहने का तात्पर्य ये है कि वह एक वाइल्ड डक थी, इसलिए किसी ह्यूमन को उसके पास आना कि उसको आदत नहीं थी। यूज्ड टू का अर्थ होता है आदत में होना। Hence he was terribly frightened, और इसी वजह से वो भयानक तरीके से डरी हुई थी। And did not trust anybody, और किसी पर विश्वास नहीं करती थी। And therefore was not eating anything, therefore का अर्थ होता है इसीलिए, इसीलिए वह कुछ नहीं खा रही थी। कौन नहीं खा रही थी बोलिए? बतख नहीं खा रही थी, duck, shoveler. Question number ten की बात करें, how was the bird fed, फिर बतख को किस प्रकार से खिलाया गया? तो उसको इंक फिलर द्वारा खिलाया गया था। इंक फिलर समझते हैं, जैसे आपने देखा होगा कि हमारे घर में छोटे-छोटे सिरप होते हैं छोटे बच्चों को पिलाने वाले, तो जिसमें एक ड्रॉप होता है, होता है जिसको इंक फिलर बोलते हैं। ड्रॉप वो नहीं होता है, ड्रॉप का अर्थ तो बूंद होता है, लेकिन जो इंक फिलर होता है उसको ऊपर से थोड़ा सा दबा दो उस रबड़ को और उसमें फिर फील हो जाता है कुछ, और फिर उस रबड़ को दबाकर हम उसको वहाँ से उसमें से ड्रॉप के रूप में निकालते हैं, तो उसको इंक फिलर बोलते हैं। तो देखिए, he was fed with a ink filler after opening his beak. Beak का अर्थ होता है चोंच, जो बतख की चोंच है वो बतख की चोंच को खोलकर उसमें इंक फिलर द्वारा, द्वारा उसको खिलाया गया था। क्वेश्चन नंबर इलेवन है, why do you think Mini name the bird Mitra? आप क्या सोचते हैं कि मिनी ने बतख का नाम मित्र क्यों रखा? ये टी है ना, क्या है टी। देखिए, she named the bird Mitra, उसने, मिनी ने उस पक्षी का नाम मित्र रखा because she had no friends, क्योंकि उसका कोई मित्र नहीं था। And took his as one, और उसको वह अपने एक मित्र की तरह ही लेती थी या मित्र की तरह ही समझती थी। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, what was Mini's reaction when she found Mitra basket empty in the morning? Mini रात्रि को अपने पास में उसने एक बास्केट रखवा ली, टोकरी, जिसमें थोड़ा घास फूस रखवा लिया, मी उस अपने मित्र का, उस बतख का बिस्तर समझ लीजिए, और उस बास्केट में उसको सुला दिया था। लेकिन सुबह जब वह मिनी उठती है तो उसने देखा कि वो बास्केट खाली थी, मतलब वहाँ पर बतख नहीं थी, वो डग नहीं था। तो मिनी जो थी उसका रिएक्शन क्या था, तो देखते हैं। मिनी बिकेम हॉरिफाइड, हॉरिफाइड मतलब डरा हुआ होना। मिनी डर गई थी एंड डिस्टर्ब्ड और विचलित हो गई थी। When she found Mitra's basket empty कि मित्र की जो टोकरी है जिसमें वो सोई हुई थी वह खाली थी, यह देखकर वह डर गई थी। क्वेश्चन नंबर थर्टीन की बात करें, Why did the neighbourhood children come to Mini's house? पड़ोस के बच्चे मिनी के घर क्यों आए थे? They come, they come to, माफ़ कीजिएगा, दे केम टू भी पढ़ सकते, केम भी होगा तो भी सही है और कम है तो भी हो सही है। They come to see bird, वह उस पक्षी को देखने आए थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है, What change did the bird bring in the attitude of neighbourhood children towards Mini? पक्षी की वजह से पड़ोस के बच्चों में मिनी के प्रति क्या बदलाव आया? देखिए क्या बदलाव आया। बदलाव ये आया कि अभी तक वो मिनी के साथ में, अ, मिनी के साथ में रहते नहीं थे, लेकिन वो उस बर्ड के कारण वह मिनी से मित्रता रूपी व्यवहार करने लगे। The neighbourhood children become very friendly with Mini. पड़ोस के बच्चे मिनी के साथ काफ़ी फ्रेंडली हो गए। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन की बात करें, What mistake did Anju make, how did she compensate? जब वह बच्चे आप पूरा झुंड बनाकर उस बतख को देख रहे थे तो उस समय अंजू नाम की एक लड़की ने कोई गलती कर दी थी, है ना, वो तो उसने क्या गलती की थी और उसकी क्षतिपूर्ति उसने कैसे की? कंपेसनेट का अर्थ होता है क्षतिपूर्ति करना या सुधार करना। अंजू सेड that, Anju ने कहा था कि it was hard for duck to make new friends. बतख के लिए नए मित्र बनाना कठिन है because she was lame, क्योंकि यह लंगड़ी है। अब लंगड़ी शब्द यहाँ पर इस्तेमाल नहीं कर सकते हम किसी को। जब हम मैंने लेसन पढ़ाया था तो उस समय एक सेंटेंस बोलकर भी आपको समझाया था। यदि आप डायरेक्ट किसी को काना है तो काना कह दोगे, लंगड़ा है तो लंगड़ा कह दोगे, है ना, तो उसको बुरा लगेगा। और बहरा है तो बहरा को बहरा कह दोगे तो उसका बुरा, उसको बुरा लगेगा कि नहीं लगेगा, ये, ये आपको कमेंट्स करके बताना है। जैसे कोई व्यक्ति एक आँख से उसको दिखाई देता है, उसको काना कह दोगे तो उसको बुरा लगेगा, लंगड़ा है तो उसको डायरेक्ट लंगड़ा कह दोगे तो उसको बुरा लगेगा। लेकिन कोई व्यक्ति बहरा है, उसको यदि आपने बहरा कर कह दिया तो क्या उसको बुरा लगेगा या नहीं, ये आपको कमेंट्स करके बताना है। ठीक है, एज ए फ्रेंडली वे। चलिए, तो उसने जब डायरेक्ट उसको लंगड़ी या लंगड़ा बतख कह दिया तो ये, अ, मोरल, मोरली अच्छा नहीं है। तो देखते हैं, it was very impatient but, माफ़ कीजिएगा, इम्पोलाइट। इम्पोलाइट का अर्थ होता है असभ्य। But she immediately covered her mouth, परंतु तुरंत ही उसने अपनी गलती को सुधार लिया। In order to amend her mistake, amend का अर्थ होता है सुधार करना। यहाँ पर एक वर्ड आया है कंपेसनेट और अमेंड, ये एक दूसरे के सिनोनिम है, है ना, क्षतिपूर्ति करना या सुधार करना।
क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन की बात करें, डिस्क्राइब द डक्स फेयरवेल। अब फेयरवेल का अर्थ होता है, क्या होता है फेयरवेल का अर्थ, ये भी आपको कमेंट्स करके बताना है कि फेयरवेल मतलब क्या होता है। जैसे आप class 12th में, माफ़ कीजिएगा, आप लास्ट ईयर आप, अ, क्लास इलेवेंथ में थे तो आपने class 12th वालों का फेयरवेल किया था, है ना। तो फेयरवेल का हिंदी अर्थ क्या होता है ये आपको कमेंट्स करके बताना है। तो डक का जो फेयरवेल था उसको मैं उसको उसका वर्णन करना है, उसको डिस्क्राइब करना है कि कैसे उसका फेयरवेल हुआ था। The duck was taken with Mini, duck को मिनी और उसके पिताजी और साथ में कुछ बच्चे, with Mini and the other children by Mini's father to the nearby lake. पास में एक झील थी, लेक मतलब झील, उस झील के पास मिनी, उसके पिताजी और उसके फ्रेंड्स मतलब बच्चे लेकर जाते हैं। There the children lifted the duck, और फिर मिनी की गोद से उस बतख को बच्चे उठाते हैं। Carefully from Mini's lap, lap मतलब ये टेप हो गया है बाय मिस्टेक, लेप है एल ए पी, लेप का अर्थ होता है गोद। मिनी की गोद से उस बतख को उठा लेते हैं and gently released him into the lake, और उस झील में बड़ बहुत ही सावधानी से उस झील में उसको छोड़ देते हैं, रिलीज्ड कर देते हैं। सी बिगेन स्विमिंग, और फिर वह तैरने लगती है। कौन तैरने लगती है? Mini. The children watched him for a long time, और काफ़ी लंबे समय तक बच्चे उसको तैरता हुआ देखने लगे। क्वेश्चन नंबर 17 है, who do you think the story is about. आप क्या समझते हैं कि ये स्टोरी किसके बारे में है, मिनी के बारे में है या डक के बारे में है? मिनी और द डक, मिनी के बारे में या फिर डक के बारे में है? और यदि मिनी के बारे में है तो क्यों और डक के बारे में है तो क्यों, ये हमें आंसर लिखना है। तो देखिए देखते हैं। The story is about Mini, यह कहानी जो है ये मिनी के बारे में है। एंड हर डिसेबिलिटी, और उसकी जो डिसेबिलिटी है, उसकी अपंगता है। The duck is only symbolic, इसमें जो बतख है, जो डक है, वो सिर्फ एक सिंबल है, एक प्रतीक है। And has been brought into focus attention on the handicaps of disabled children, है ना, जिसका कि अटेंशन जो है एक हैंडीकैप्ड डिसेबल्ड पर्सन बच्चे का उस पर ध्यान आकर्षित करती है। ठीक है दोस्तों, तो ये स्टोरी हमने अच्छे से पढ़ी, इसके क्वेश्चन आंसर भी हमने समझने का प्रयास किया है। आपको क्वेश्चन आंसर समझ में आए नहीं आए, आपको वीडियो कैसा लगा आप कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ। साथ ही अपने फ्रेंड्स, रिलेटिव्स, कलीग्स के पास भी इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें और जो जो भी क्वेश्चन मैंने आपको दिए हैं इसमें वो आपको कमेंट्स करके बताना है। अपना ध्यान रखना है, अपने परिवार के सदस्यों का ध्यान रखना है। ठीक है दोस्तों, thank you very much for watching.